गोलगप्पे से जब किसी को दूर रखा जाता है तो ऐसा लगता है कि सजा दी गई हो। सोचिए अगर गोलगप्पे हमेशा के लिए बैन हो जाए तो क्या होगा। बड़ा डिसअपॉइंटिंग होगा, क्योंकि गोलगप्पे लड़के हो या लड़कियां, औरतें हो या फिर बीमार इंसान, सबके पसंद की चीज है। मूड खराब है, बीमारी से उठे हैं, मुंह फीका हो रहा है, एक गोलगप्पा सब कुछ ठीक कर देता है। लेकिन मध्यप्रदेश के मंडला में गोलगप्पे बैन कर दिए गए हैं। इसके पीछे रीजन है कि यहां पर गोलगप्पे खाने से 84 लोगों की तबीयत खराब हो गई है, जिसमें से दो महिलाएं गर्भवती है और इकतीस तो बच्चे ही है और बाकी औरतें, बड़े बूढ़े सभी लोग हैं। आखिर ये लोग गोलगप्पे खाने से बीमार क्यों हो गए? कहा जा रहा है कि मंडला के जिस एरिया में ये लोग बीमार हुए हैं उस एरिया में सालों से एक आदमी जो है वो गोलगप्पे बेच रहा है और कभी भी उसके गोलगप्पे खाने से किसी की तबीयत खराब नहीं हुई, लेकिन इस बार उसके गोलगप्पे खाने से लोगों को फूड पॉइजनिंग हो गई है। उल्टी दस्त की शिकायत कहते हुए सभी हॉस्पिटल गए, जिसके बाद उन्हें हॉस्पिटल एडमिट करवा दिया गया है। इसके बाद फूड अथॉरिटीज एक्टिव हुई कि आखिर गोलगप्पे खाने से लोग बीमार कैसे हुए। तो ना सिर्फ अथॉरिटीज ने अभी तीन दिन के लिए गोलगप्पों पर बैन लगा दिया है, बल्कि जहां पर ये गोलगप्पे बनाए गए हैं वहां की भी चेकिंग की गई। वहां से फूड अथॉरिटीज को सिट्रिक एसिड के रैपर्स मिले हैं। उन रैपर्स को देखने के बाद अथॉरिटीज उस रिटेलर के पास गई जिसने ये सिट्रिक एसिड बेचा है, उसकी दुकान तो बंद करवाई ही है और गोलगप्पे के पानी और गोलगप्पों की भी जांच हो रही है कि आखिर उसमें ऐसी क्या चीज थी जिससे ये लोग बीमार पड़े हैं। कहा जा रहा है कि ये जो गोलगप्पे वाला है इसके बाकी के परिवार वाले भी फूड प्रोडक्ट्स ही बेचते हैं। ये लोग मंडला के अलग-अलग एरिया में जाकर गोलगप्पे और दूसरे खाने की चीजें देते हैं। अगर इसके गोलगप्पों में खराबी पाई गई है तो क्या बाकी के फूड प्रोडक्ट्स में भी खराबी है? इसके खिलाफ भी अथॉरिटीज इस वक्त इन्वेस्टिगेशन कर रही है।